Hello students, welcome to VAYU LEARNING। आज हम पढ़ने वाले हैं Mitochondria. तो Mitochondria की बात करें तो Mitochondria कैसा है? Mitochondria का जो नंबर होता है वो वेरी करता है, ठीक है। यानी सेल की फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी के बेस पे देखें तो नंबर जो होता है वो Mitochondria का वेरी करता है। शेप और साइज जो होती है ये भी वेरी करती है। जो शेप होती है Mitochondria की वो किसी में सॉसेज शेप, किसी में स्फेरिकल, किसी में सिलेंड्रिकल, किसी में ओवल ऐसे रहती है। ऐसे ही इसका साइज़ भी जो है वो भी वेरी करता है, यानी जो डायामीटर है वो लगभग पॉइंट टू से वन माइक्रोमीटर के बीच में रहेगा और लेंथ होगी वन टू फोर, अ, माइक्रोमीटर के बीच में, ठीक है। अब स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो Mitochondria कैसा स्ट्रक्चर है? डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर, यानी एक आउटर मेम्ब्रेन होगी और एक इनर मेम्ब्रेन होगी। आउटर और इनर मेम्ब्रेन की वजह से ये दो एक्वस कंपार्टमेंट में डिवाइड हो जाता है, यानी एक आउटर कंपार्टमेंट हो गया और एक इनर कंपार्टमेंट हो गया। तो अब जरा हम स्ट्रक्चर देखेंगे तो हमें और अच्छे से समझ में आएगा उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें प्रेजेंट है। अब देखो स्ट्रक्चर देख रहे हैं हम यहाँ पर Mitochondria का, तो हम क्या बोल रहे हैं? डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर, यानी यहाँ पर एक आउटर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, आउटर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है और अंदर साइड में जो है ये इनर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, ठीक है। आउटर और इनर मेम्ब्रेन की वजह से क्या हो रहा है, एक इनर मेम्ब्रेन का कंपार्टमेंट बन रहा है और एक आउटर मेम्ब्रेन का कंपार्टमेंट बन रहा है। जो इनर मेम्ब्रेन का कंपार्टमेंट है ये किससे फिल्ड है? डेंस होमोजीनियस सब्सटेंस से, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं मैट्रिक्स, यानी ये वाला जो है इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे मैट्रिक्स। ऐसे ही जो आउटर मेम्ब्रेन होती है ये क्या करती है, कॉन्टिन्यूस लिमिटिंग बाउंड्री बना रही है, ठीक है। यानी अगर हम सोचें तो Mitochondria कहाँ प्रेजेंट है, Mitochondria सेल के साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है, तो ये आउटर मेम्ब्रेन जो है ये क्या है, कॉन्टिन्यूस बाउंड्री बना रही है, ओके। अब आउटर मेम्ब्रेन की वजह से भी क्या बन रहा है, यहाँ पर भी ये जो है ये एरिया आउटर कंपार्टमेंट का, इसमें जो है ये स्पेस है, ये स्पेस को क्या बोलेंगे, इनर और आउटर मेम्ब्रेन के बीच में होगी, उसको बोलेंगे इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, इसको हम बोलेंगे पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस, ठीक है। इसको इंटर, अ, मेम्ब्रेन स्पेस भी बोल सकते हैं और इसको पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस भी बोल सकते हैं। अब यहाँ पर जो इनर मेम्ब्रेन होती है ये क्या करती है, ये इनफोल्डिंग्स बनाती है मैट्रिक्स की साइड पे, ठीक है, मैट्रिक्स की तरफ, उसको हम बोलते हैं क्रिस्टे, यानी ये पोर्शन ये अंदर साइड में क्या बना रही है, ये इनफोल्डिंग्स कर रही है ऐसे, ठीक है, इसको हम बोलेंगे क्रिस्टे। ये क्रिस्टे क्या करते हैं, सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं, जिससे क्या होता है, सेल रेस्पिरेशन में हेल्प हो जाती है, ओके। अब बात आती है ये दोनों मेम्ब्रेन्स जो है इनके अंदर भी कुछ स्पेसिफिक एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। अब हम ज़रा इसका फंक्शन की बात करते हैं। Mitochondria किसकी साइट है, एरोबिक रेस्पिरेशन, यानी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब रेस्पिरेशन होती है तो वो कहलाती है एरोबिक रेस्पिरेशन। तो एरोबिक रेस्पिरेशन की साइट है। Mitochondria क्या करता है, मेन काम इसका यही है, सेलुलर एनर्जी प्रोड्यूस करता है, यानी यहाँ पर बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में एटीपी की सिंथेसिस होती है, इसीलिए हम Mitochondria को पावर हाउस ऑफ सेल और एटीपी मिल्स भी बोलते हैं, ठीक है, एटीपी मिल्स और पावर हाउस ऑफ सेल। अब मैट्रिक्स में देखो क्या क्या प्रेजेंट है। मैट्रिक्स में प्रेजेंट है सिंगल सर्कुलर डीएनए, यहाँ पर सिंगल सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट है, कुछ आरएनए प्रेजेंट है। कौन सा वाला आरएनए है ये, कौन, आ, कुछ आरएनए मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं, कुछ आरएनए मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, सिंगल सर्कुलर डीएनए और कुछ राइबोसोम्स। राइबोसोम कौन से हैं? Seventy S ribosome, seventy S ribosome. तो हमें ध्यान क्या रखना है, Mitochondria में सेवेंटी एस राइबोसोम्स होते हैं, Prokaryotic cells में सेवेंटी एस राइबोसोम्स होते हैं और क्लोरोप्लास्ट में भी सेवेंटी एस राइबोसोम होता है। और क्या प्रेजेंट है मैट्रिक्स में? मैट्रिक्स में जो प्रोटीन्स की सिंथेसिस के लिए कुछ कंपोनेंट चाहिए वो प्रेजेंट होते हैं। और एक चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि Mitochondria फ्यूजन के थ्रू जो है वो डिवीजन करता है। ओके, हमने क्या बोला कि mitochondria power house of cell है, यानी यहाँ पे एटीपी की सिंथेसिस होती है तो वो होती कैसे है। यहाँ पर हम स्ट्रक्चर में क्या देख रहे हैं, यहाँ पर ये छोटे छोटे ब्राउन कलर के स्ट्रक्चर्स देख रहे हैं, कहाँ पे? इनर मेम्ब्रेन के तरफ Mitochondria के। ये जो छोटे छोटे ब्राउन कलर के स्ट्रक्चर यहाँ पर हम इसमें देखें अगर बड़ी डायग्राम में तो ये ऐसा लॉन्ग लॉन्ग टाइप का स्ट्रक्चर हमें देखने को मिल रहा है। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं F O F one particles, elementary particles. इनको हम ऑक्सीजोम्स भी बोलते हैं, oxysomes, F O F one particles और एलिमेंट्री पार्टिकल्स बोलते हैं। ये क्या करते हैं, ये एटीपी की सिंथेसिस में हेल्प करते हैं, ठीक है। इनका स्ट्रक्चर देखें तो ये कैसा है, यहाँ पर एक हेड पोर्शन है, इसको हम बोलेंगे एफ वन पार्टिकल, नीचे एक ये जो है स्टॉक है इसकी और लास्ट में बेस है, बेस को हम बोलेंगे एफ ओ पार्टिकल, ठीक है। तो एफ वन पार्टिकल में प्रेजेंट है enzyme ATP synthetase, ATP synthetase enzyme है। ये एंजाइम प्रेजेंट है तो क्या होगा, एटीपी की सिंथेसिस होगी। कैसे होगी, एडीपी, एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को यूज़ किया जाएगा इस एंजाइम की प्रेजेंस में और एटीपी बन जाएगी, ठीक है। और एफओ पार्टिकल क्या करता है, ये प्रोटॉन चैनल का काम करता है, प्रोटॉन पास करवाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये F O F one particle जो है ये एटीपी की सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। तो ये हमने देखा Mitochondria के बारे में। ओके, नेक्स्ट क्लास में हम प्लास्टिड पढ़ेंगे।